शैलेंद्र, हमारे साथ भारत समाचार के editor in chief Brajesh Mishra हैं, जिन्होंने कल 11 बजे ही ये पुष्टि कर दी थी, ये खबर बता दी थी कि भारत समाचार के संपादकीय विभाग ने एक मत से निर्णय लिया है, अयोध्या प्रकरण में किसी भी विवादित, अवांछनीय और सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने वाला कोई बयान प्रसारित नहीं होगा। यानी उन्हें इस खबर की आहट थी 9/11/2019 को आहट थी, दूसरे चैनल रात 9 बजे आए। अच्छा आ, सर, मैं आपसे जानना चाहता हूं ब्रजेश जी कि आपने आज कल ये तो आहट थी, बिना उन्माद मचाए शांति से आप कैसे आगे रह सकते हैं, ये तो आपने बता दिया, ये क्लियर हो गया, क्योंकि मैं 11 बजे आपने ट्वीट किया और लोग 9 बजे जान पाए पीटीआई के हवाले से, लेकिन तो 11 बजे आपने लगभग बता दिया खबर के जरिए।
देखिए राहुल, भारत समाचार ने कल ही एक बड़ा निर्णय लिया था कि अयोध्या प्रकरण को लेकर सुप्रीम कोर्ट जो कुछ भी फैसला देगा उसको शांति के साथ, सौहार्द के साथ, परस्पर समन्वय के वातावरण में उसको लागू किया जाए। और भारत समाचार के संपादकीय विभाग ने एक मत से यह निर्णय कल किया था और एक निर्णय आज भी किया है। हमने कल ये निर्णय किया था कि किसी भी प्रकार के धार्मिक नेताओं का बयान नहीं चलाएंगे, किसी भी प्रकार के विवादित, उकसाने वाले अथवा ऐसे उत्तेजित बयान जिससे समाज के किसी भी वर्ग में किसी भी प्रकार का कोई द्वेष की भावना फैले, इस तरह का कोई भी बयान भारत समाचार पर प्रसारित नहीं किया जाएगा। ये हमने कल भी निश्चय किया था और अब से थोड़ी देर पहले भारत समाचार के एडिटोरियल बोर्ड की जो मीटिंग हुई है उसमें भी हमने कुछ महत्वपूर्ण निर्णय इस मसले को लेकर किए हैं, क्योंकि समाज बड़ा है, हमारा देश बड़ा है, राष्ट्र बड़ा है, मुद्दे आते रहते हैं, जाते रहते हैं। ये हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए जन सरोकार को लेकर कि हम समाज में किस तरह से शांति का माहौल लाएं, ये हमारी पहली प्राथमिकता है। टीआरपी दूसरी चीज़ें हैं, हम समाज के लिए काम करते हैं तो समाज के प्रति जो जवाबदेही है, जो जन जवाबदेही है, वो भारत समाचार निभाने को तैयार है। और आज भारत समाचार की तरफ से मैं ये ऐलान करता हूं कि अयोध्या मसले पर सुप्रीम कोर्ट ने जो कुछ भी आदेश दिया है, इस पर किसी भी प्रकार की राजनीतिक Debate BharatSamachar पर आयोजित नहीं की जाएगी। किसी भी धार्मिक अथवा किसी भी संगठन के नेता का किसी भी प्रकार का कोई बयान हम चैनल पर प्रसारित नहीं करेंगे। किसी भी प्रकार का इस तरह का कोई स्टेटमेंट जो समाज में द्वेष की भावना लाए, समाज को आपस में बांटे, उत्तेजना फैलाए, किसी धर्म विशेष, किसी पंथ विशेष, किसी मजहब विशेष, किसी भी जाति को लेकर कोई भी स्टेटमेंट्स हम बिल्कुल उसको प्रसारित नहीं करेंगे। और इस पूरे प्रकरण पर भारत समाचार के दर्शकों और देश की जनता से भी मेरी अपील है कि आप सब भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला पूरी स्पिरिट के साथ लागू करें। और भारत समाचार की तरफ से मैं आप सबको ये विश्वास दिलाता हूं कि हम इस मसले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के एक एक अंश को पूरी स्पिरिट के साथ चैनल पर चलाएंगे।
किसी भी प्रकार की राजनीतिक Debate आयोजित नहीं होगी, किसी धार्मिक नेता का स्टेटमेंट नहीं चलाएंगे, किसी भी संगठन के नेता का कोई स्टेटमेंट नहीं चलाएंगे। संवैधानिक पदों पर बैठे और इस पूरे मामले से जुड़े हुए एडवोकेट्स, उनके बयान सिर्फ चलाए जाएंगे और उन लोगों को जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं जो शांति और सौहार्द की अपील करेंगे, सिर्फ उनके बयान ही BharatSamachar पर चलाए जाएंगे।
यानी सर, मैं आपसे ये समझना चाह रहा हूँ बहुत क्लियर, आप ये कह रहे हैं कि जैसे कि राजनीतिक को विषय पर मान लीजिए कोई बयान दे दिया, उस आधार पर आप बहस नहीं करेंगे, Debate नहीं करेंगे। जो हमारी डेढ़ बजे Debate होती है, छः बजे Debate होती है और आठ बजे the Debate होती है, उसमें सिर्फ कोर्ट की जो लाइन होगी उस आधार पर आप Debate करेंगे।
इस पर किसी भी प्रकार की कोई राजनीतिक Debate नहीं होगी, किसी भी धार्मिक संगठन, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी और किसी भी प्रकार के ऐसे लोगों को आमंत्रित नहीं किया जाएगा जो समाज में किसी भी प्रकार के विद्वेष की कोई भावना प्रकट करें। हम सिर्फ उस पर Debate कर सकते हैं, उन तथ्यों को प्रामाणिकता के साथ बात कर सकते हैं जिसका फैसला भारत की सर्वोच्च अदालत ने दिया है। इसके इतर BharatSamachar किसी भी प्रकार की इस मसले पर कोई भी विवादित खबर प्रसारित नहीं करेगा। इसकी जिम्मेदारी मैं एडिटर इन चीफ होने के नाते, आप एंकर होने के नाते और हमारा पूरा एडिटोरियल बोर्ड इस बात को पहल करता है और हमने ये एक मत से निर्णय लिया है। धन्यवाद राहुल।
बहुत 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 धन्यवाद। ये हमारे editor in chief Brajesh Mishra ने ये निर्णय लिया है।